तो कुल मिलाकर के अगर धारणा ये है कि एफआईआई आ रहे हैं वापस, अगर क्रूड ठीक रहता है, आपने पिछली बार भी एक डिस्कशन में काफ़ी विस्तार से समझाया था कैसे एफआईआई का आना जाना जो है वो क्रूड से लिंक है भारत में, तो वो चीज़ मुझे अच्छे से याद है। अगर आउटलुक 2024 के लिए ये है कि ये साल एफआईआई का पॉजिटिव इनफ्लो वाला रहेगा भारत में, तो उसके चलते क्या लार्ज कैप ही मुख्य रूप से फोकस में रहना चाहिए निवेशकों के, या मिड कैप स्मॉल कैप उनमें अभी भी दमखम बाकी है, भले ही 2023 जैसा रिटर्न ना दें लेकिन अच्छा रिटर्न इस साल भी देंगे, क्या ये मान के चलें या लार्ज कैप पे ही पूरा फोकस करें?
मैं कहूँगा कि ये साल में एक साल ऑफ दो हाफ है। फर्स्ट हाफ है हमारी इलेक्शन तक, जबकि मैं कह रहा हूँ कि हमारी जो रिजल्ट के एंटिसिपेशन में एफआईएस का बहुत ज्यादा आएगा, पर सेकंड हाफ ना एक हार्ड टू प्रेडिक्ट है, क्योंकि एक यूएस का इलेक्शन सामने होगा, वन। नंबर टू, सितंबर अक्टूबर से वापस तेल का दाम उस विंटर के डिमांड के कारण बढ़ सकता है। तीसरी बात है, गवर्नमेंट अगर अभी वोट ऑन अकाउंट करेगी, उधर एक प्रॉपर बजट जुलाई में प्रेजेंट करेगी, क्या कुछ कठिन डिसीजंस ले लिया जाएगा regarding taxation and all of that, वो एक आउटलुक है। तो मेरे लिए सेकंड हाफ को थोड़ा वेट एंड वॉच करना चाहिए। अभी सेकंड हाफ के बारे में एक प्रेडिक्शन करना बहुत एक रिस्की है। तो क्लोजर टू इलेक्शन, और जनरली देखा इवन 2014 में एक पोस्ट इलेक्शन रैली के बाद एक बड़ा करेक्शन भी आया था, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग होता है। तो ये जो हेज फंड्स आज आते हैं तो छह महीने में उनको अच्छा खासा पैसा बन गया, तो closer to the year end वो भी प्रॉफिट भी बुक करेंगे। तो मार्केट बहुत अनप्रेडिक्टेबल है उस चीज में। तो मैं कहूंगा कि फर्स्ट हाफ में क्लियरली आपको लार्ज कैप अच्छी परफॉर्म होते हुए दिख रहा मैं। सेकेंड हाफ में हमें देखना चाहिए कि कैसी ये आउटलुक ये सब बदलती है, नंबर वन। नंबर टू, आपने मिड एंड स्मॉल कैप की बात की, देखिए क्या होता है ना, आप Nifty 500 का इंडेक्स देखिए ना, उसमें 500 stock है, मगर खाली 100 stock का 75% मार्केट कैप शेयर है और 400 stock का 26% ही मार्केट शेयर। तो यानी थोड़ा पैसा भी मिड एंड स्मॉल कैप में आता है, उसके दाम बहुत बढ़ती है। तो इक्वल अमाउंट ऑफ फ्लो की जरूरत नहीं है मिड एंड स्मॉल कैप को अच्छा परफॉर्म करने के लिए। तो एज लॉन्ग एज एफआईआईज आ रहे हैं, लार्ज कैप की वैल्यू थोड़ी बढ़ती हुई दिखेंगे, तो मैं डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड्स को भी अपने एलोकेशन को लार्ज कैप से थोड़ी मिड एंड स्मॉल कैप में भी शिफ्ट करते हुए देख रहा हूं, क्योंकि वैल्यूएशन भी एक प्ले होता है, स्पेशली फ्लेक्सी कैप जैसे फंड्स में वहां पे रूल होता है कि उन्होंने कि ये वैल्यूएशन पे है तो मैं इतना लार्ज कैप में रखूंगा, इतना। तो मेरे ख्याल में मिड कैप को, और सेकंड बात यह है कि 17,000 करोड़ पार कर चुकी है एसआईपी बुक, राइट। वो मैं देख रहा हूं कि प्रॉब्ली फर्स्ट हाफ के अंदर ही 20,000 करोड़ भी पार कर सकती है। तो इसमें मैंने देखा कि 30% of the SIP book mid and small cap में है।
जी।
और अनदर 30% मल्टी कैप में है।
अभी आपके मिड कैप अभी आपके अभी आपके मिड कैप फंड ने भी एक बड़ा माइलस्टोन पार किया है, 10,000 करोड़ शायद, अगर मैं ठीक से याद कर पा रहा हूँ।
दस हजार crore, yes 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 yes, thank you, thank you. और खाली दस हजार करोड़ नहीं, हजार का एनएवी पार किया, यानी अपने जिंदगी में 22 इयर्स का जिंदगी में उसने 24% पर एनम रिटर्न दिया अपने इन्वेस्टर को, 10 का 1000 बन गया था, राइट।
जी। जी।
तो यस, ये अच्छी खबर। मगर मैं कह रहा हूं कि ये 30% मिड एंड स्मॉल कैप और 30% मल्टी कैप में उधर आधा भी आप मिड एंड स्मॉल के लिए एलोकेशन समझे तो एक 45% 17,000 करोड़ का 7 से 8,000 crore mid and small cap stock खरीदने के लिए फंड मैनेजर के पास पैसा एसआईपी के जरिए आ रहे हैं, तो हर महीने थोड़ा-थोड़ा आएगा, वो खरीदने लायक पैसा है। और दूसरा उनका भी एक जैसे लार्ज कैप में एफआईएस का ध्यान ज्यादा जाता है तो ये भी थोड़ा शिफ्ट करेंगे, तो मिड एंड स्मॉल कैप के लिए फर्स्ट हाफ में मैं कंटिन्यूड बाइंग सपोर्ट देख रहा हूं। तो ऐसा नहीं है कि मैं कहूंगा कि लार्ज कैप अच्छे करेंगे तो मिड एंड स्मॉल अच्छे नहीं करेंगे, दोनों अच्छे करेंगे, बट क्योंकि एफआईएस का इतना पैसा एक वॉल्यूम में ज्यादा होता है कंपेयर टू डोमेस्टिक फ्लोज। मैंने कहा ना 66,000 करोड़ दिसंबर में आए थे, वेयरएज एसआईपी बुक 17,000 करोड़ है, ओवरऑल बाइंग 18-19,000 करोड़ है डोमेस्टिक का, तो डिफरेंस बहुत ज्यादा होता है। तो एक लार्ज कैप ओरिएंटेड पोर्टफोलियो जैसे मैं चुनूंगा एक फ्लेक्सी कैप और एक लार्ज एंड मिड कैप। अभी लार्ज एंड मिड कैप में मिनिमम 35% मिड कैप में रहना ही है और फ्लेक्सी कैप में भी फंड मैनेजर को फ्लेक्सिबिलिटी है। ये दोनों में आपको फंड मैनेजर चुनेगा कि कितना मैं लार्ज में डालूं, कितना मैं मिड में डालूं, और वो कैटेगरी मेरे लिए एक अच्छी है रिटेल निवेशक को अपना कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो उसमें रखने का, फ्लेक्सी कैप और लार्ज एंड मिड कैप। और अगर आपका रिस्क लेने का और आपका वक्त का भी 5 साल का आउटलुक है तो तीसरा सेगमेंट है मल्टी कैप, जहां पे 25% मिनिमम स्मॉल कैप और 25% मिनिमम मिड कैप, यानी 50% मिड एंड स्मॉल में हर वक्त में सभी का नियम है कि रखना है। तो एक थोड़ा हायर रिस्क लेने वाले व्यक्ति को एक लंबी अवधि तो उसको देना ही है, तो वहां पे मल्टी कैप एक अच्छी है। तो मैं कहूंगा कि इन्वेस्टर को इसके अलावा अग्रेसिव इन्वेस्टर को flexi cap, large and mid cap, multi cap, उसके अंदर अपने रिस्क प्रोफाइल को देखकर इक्विटी वाले रिस्क ओरिएंटेड इन्वेस्टर को उसी में रहना चाहिए, और जो मॉडरेट है उनको तो मल्टी एसेट फंड और बैलेंस एडवांटेज फंड, ऐसी जो blend of debt equity, blend of gold equity, ये वाली चीज बेहतर सूटेड होगी, वही मेरा मानना है।
जी।